हाय एवरीवन, मेरा नाम पिंकी है और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Adda247 Regulatory Bodies पर। आज हम एक बहुत ही अलग टॉपिक की बात करने वाले हैं। अक्सर हम ये बात करते हैं कि क्या आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए अगले एक महीने में RBI Grade B को क्लियर करने के लिए, क्या आपकी you know preparation, क्या आपका टाइम टेबल होना चाहिए, कैसे मॉक पेपर्स अटेम्प्ट करने हैं, क्या आपके सोर्सेज होने चाहिए, कहाँ से आप क्या सीख सकते हो, क्या आपके you know किस तरीके से पूरी चीज़ें आपको करनी है, ये सारी चीज़ें हम हमेशा डिस्कस करते हैं। आज मुझे लगता है कि ये सबसे बड़ा टॉपिक है जो हमें आज जो मैं डिस्कस करने वाली हूँ अगले कुछ मिनटों में। अक्सर क्या होता है कि बहुत सारे बच्चों को पता होता है कि पढ़ना कैसे है, प्रिपरेशन कैसे करनी है, सोर्सेज क्या हैं, उनके पास पूरा बुकलेट है, उनके पास पीडीएफ है, उनके पास सब कुछ है, बस एक चीज़ की कमी है और वो इतनी बड़ी चीज़ है कि उसकी वजह से आपकी प्रिपरेशन अच्छे से नहीं हो पा रही। अच्छे से छोड़ो, आपकी प्रिपरेशन ही नहीं हो पा रही है। That is motivation. आप मोटिवेटेड ही नहीं फील कर रहे हो उस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, मोटिवेटेड ही फील नहीं कर रहे हो कि वो पीडीएफ को आप उठाओ और उनको पढ़ो, मोटिवेटेड फील ही नहीं कर रहे हो कि एमसीक्यू प्रैक्टिस करो और उसके बाद अच्छा प्रैक्टिस कर लिया तो उसको एनालाइज कौन करेगा। आप कहीं ना कहीं डर रहे हो कि अगर कम मार्क्स आए तो। ये सारी चीज़ें I am sure आप गो थ्रू हो रहे हो। तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए है बड़ा ज़रूरी। देखिए, जब भी आप Demotivated फील होते करते हो ना, तो एक ही मंत्रा है जो आपको याद रखना होता है। मेरे पीछे आप यहाँ पर कुछ देख सकते हैं। I am sure RBI जो है वो एक ऐसी पोस्ट है, या फिर जब भी किसी भी एग्जाम के लिए हम प्रिपेयर करते हैं ना, वो एग्जाम हम बहुत टाइम से अपने दिमाग में चला रहे होते हैं कि हमें ये क्रैक करना है, क्रैक करना है, और अल्टीमेटली वो एग्जाम नहीं रह जाता हमारे लिए, वो एक बहुत ही बड़ा हमारा एक ऐसा गोल बन जाता है, हम उससे पर्सनली इतना अटैच हो जाते हैं। तो हमेशा याद रखना, आपने आरबीआई की प्रिपरेशन शुरू क्यों की थी। जब भी Demotivated फील करो, आराम से बैठो थोड़ी देर अपने साथ और ये क्वेश्चन अपने आप से पूछो कि जब आपने ये सोचा कि मैं इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करूंगा, तब आपके क्या थॉट्स थे, और तब वही थॉट्स दोबारा जो है सोचने की, लाने की कोशिश करो, जिससे आपको डेफिनेटली वो जो जोश था जो आप शुरू शुरू में जब इस एग्जाम के लिए आपने प्रिपेयर करना शुरू किया, वैसा ही जोश आप दोबारा फील करोगे। और आपके वो जो पीडीएफ जो पढ़े हुए हैं ना, अब तक जो पढ़े नहीं है, एमसीक्यूज जो अभी इनफ प्रैक्टिस नहीं करे हैं, और अगर कर लिए हैं तो एमसीक्यूज को एनालाइज नहीं करा है, रिवीजन नहीं हो रहा है, डर लग रहा है, ये सारी चीज़ें हो रही है, ये सारी चीज़ें उस एक मोटिवेशन से जिसने जिस उस एक कारण की वजह से जो आपने इस एग्जाम को शुरू किया था, जिस थॉट से, अगर वही थॉट आप अपने दिमाग को रोज याद दिलाओगे, और ट्रस्ट में याद दिलाना पड़ता है क्योंकि दिमाग लेजी चीज़ों को ज़्यादा अट्रैक्ट करता है कि ठीक है कल पढ़ लेंगे, ठीक है परसों पढ़ लेंगे, ठीक है अभी तो एक महीना है, पंद्रह दिन बाद पढ़ लेंगे, I mean to से जब एकदम पंद्रह दिन रह जाएंगे तब ज़्यादा फोकस करेंगे, अभी तो धीरे धीरे पढ़ सकते हैं, वो एक्सक्यूजेस बनाता है। ठीक है, अगर आप साइकोलॉजिकली भी थोड़ा देखो तो याद करो, ठीक है। और कभी भी ऐसे एक्सटर्नल मोटिवेशन का रोज रोज सोर्स मत आज आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, इसीलिए इसी इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से मैं आपको बताने वाली हूँ कि मोटिवेशन ना आपको ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका रोज रोज आपको मोटिवेशन की जरूरत पड़ रही है। आपका जो गोल है, आपका जो मकसद है, वही इतना बड़ा होना चाहिए कि आप अगर उसके बारे में एक बार सोच लो ना कि मेरे को ये एग्जाम क्रैक इस रीजन की वजह से करना है, तो वो that should be sufficient for you to get up, start preparing, start solving MCQs and clear the exam. यही आज का मेरा जो है मेजर जो है आपका मंत्रा है जो मैं आप सभी से शेयर करना चाहती हूँ, राइट right? सबका एक सपना होगा और वो सपना आपने क्यों देखा था, क्यों आपको इस पोस्ट पर जाना है, उसको याद करिए, आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगी। दूसरा, जो आपको डर लगता है, है ना, डर पता है क्यों लगता है? डर इसलिए लगता है, बहुत सारे फ्रेशर्स I am sure आप लोग एग्जाम दे रहे होंगे, पहली बार पेपर दे रहे होंगे और आपको ऐसा लग रहा होगा कि हमारे साथ तो वो स्टूडेंट्स भी बैठने वाले हैं जो सालों से प्रिपेयर कर रहे हैं, है ना, जो बहुत ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों को ऐसा भी लगता होगा कि हमारे साथ तो यूपीएससी वाले कम्पीट करने वाले हैं, उनके आगे तो हम कैसे क्रैक करेंगे एग्जाम को। बट ट्रस्ट मी, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट अगर आप लिख रहे हो पेपर, अगर आप पहली बार लिख रहे हो, अगर आपने यूपीएससी कभी नहीं लिखा है, आरबीआई भी कभी नहीं लिखा है, या फिर अगर पिछली बार लिखा था और आप फिर से आपको लग रहा है कि मेरा पिछली बार भी क्लियर नहीं हुआ, मैं तो दो तीन साल से ट्राई कर रहा हूँ, तो अलग अलग कैटेगरी के लोग होते हैं। कुछ लोग दो तीन साल से ट्राई कर रहे हैं, उनका नहीं हो रहा तो इस वजह से वो Demotivated हैं। कुछ लोग फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं तो वो सोच रहे हैं कि मेरे साथ यूपीएससी वाले बैठने वाले हैं, जो मुझसे सीनियर्स हैं जो काफ़ी सालों से ट्राई कर रहे हैं, उनको तो ज़्यादा नॉलेज होगी, उनका तो बहुत अच्छे से क्वांट की प्रैक्टिस हो रखी होगी, उनका तो बहुत स्ट्रॉन्ग एफएम होगा, बहुत अच्छे करंट अफेयर्स होंगे, उनको तो अब तक पता होगा कि कैसे करंट अफेयर्स की ट्रिक क्या है, याद करनी है, रीजनिंग और इंग्लिश की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से कर रखी होगी। बट ट्रस्ट मी, ऐसा कुछ भी नहीं है, उनका दो तीन सालों से नहीं हो रहा तो कुछ ना कुछ रीज़न है उनके पीछे। और ऐसे बहुत सारे मैं आपको सिलेक्शंस दिखा सकती हूँ जिन्होंने फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर किया है, ना उनका यूपीएससी का बैकग्राउंड है, ना उनका आरबीआई का बैकग्राउंड है, उन्होंने फर्स्ट टाइम जो है दिल से, शिद्दत से ऑनेस्टली प्रिपेयर किया है और जो एकदम सोर्सेज टीचर्स ने उनको बताए हैं वो फॉलो करे हैं, एमसीक्यू प्रॉपरली प्रैक्टिस करे हैं, उन्होंने फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर किया है। तो ये सारी बातें तो अपने दिमाग से निकाल दीजिए, आपके साथ चाहे कोई भी कम्पीट कर रहा हो, ज़रूरी नहीं है कि वो क्लियर कर पाएंगे और आप क्लियर नहीं कर पाओगे। सबकी अपनी अपनी लिमिटेशंस होती हैं। अगर यूपीएससी वाला स्टूडेंट जो है आपके साथ बैठने वाला है तो यूपीएससी का जो है पता, आपको पता है, सीक्रेट बताऊं आज, यूपीएससी का ना सिर्फ करंट अफेयर स्ट्रांग होता है। जो भी यूपीएससी वाला स्टूडेंट आपके साथ बैठने वाला है ना, उसका करंट अफेयर हो सकता है स्ट्रांग हो, ठीक है, और उसमें भी आरबीआई में थोड़ा फैक्चुअल क्वेश्चन आ जाते हैं, यूपीएससी में एकदम डेप्थ कॉन्सेप्ट बेसिस पूछता है, तो हो सकता है करंट अफेयर में भी थोड़ा यूपीएससी वाला जो स्टूडेंट है वो थोड़ा जो है इधर उधर कर दे चीज़ों को।
है ना। बाकी आपका क्वांट हो गया, ये सब हम I know I know UPSC वाले जो है थोड़ा सी सैट में प्रैक्टिस करते हैं, बट लेवल डेफिनेटली थोड़ा जो है डिफरेंट होता है। बाकी इंग्लिश का भी थोड़ा बहुत प्रैक्टिस तो होता है, बट अगेन लेवल डिफरेंट होता है, राइट। E S I, E S I चलो ठीक है थोड़ा बहुत हम पढ़ लेते हैं, एफ एम नहीं पढ़ते हैं, है ना, यूपीएससी वालों की बात कर रही हूँ। तो कहीं ना कहीं आपको एक लेवरेज है डेफिनेटली। सो अगर आपने अब तक प्रिपरेशन अच्छे से करी है, चीज़ों को रिवाइज करा है, तो अपने ऊपर विश्वास रखिए। Have faith in yourself, have faith in that dream जो आपने देखा था कि आपको ये सिलेक्शन लेना है। एंड ट्रस्ट मी, आपको मोटिवेटेड फील होगा। इनफैक्ट अभी जैसे ही आप ये वीडियो देख रहे हो, उठ जाओ, है ना, और उठ के पढ़ाई शुरू कर दो। अगर अब तक Demotivated फील हो रहा था तो अब Demotivated फील करने की ज़रूरत नहीं है, और ना अब समय बचा है, ठीक है। थोड़ा सा ही अब समय बच गया है, इसमें हमें अब हम इस रेस को जो है हम इसमें भागना नहीं बंद कर सकते। तो दौड़ते रहिए, है ना, कंसिस्टेंट रहिए। Consistency is the key. Consistent जब आप रहोगे तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं एग्जाम को क्लियर करने को। जो भी आप टीचर्स को, जो भी प्लेटफॉर्म को आप फॉलो कर रहे हैं, उनको फॉलो करिए अच्छे से, कंसिस्टेंटली, शिद्दत से, ऑनेस्टी के साथ। एमसीक्यू को प्रैक्टिस करके कर, आई मीन करने के साथ साथ उसको एनालाइज भी करिए। एनालिसिस बड़ा इंपॉर्टेंट है और रिवीजन पे ज़्यादा फोकस करिए। इस टाइम पर कुछ भी नया उठा के मत पढ़ो, जितना पढ़ लिया ठीक है, उसी को बार बार प्रैक्टिस करो, बार बार जो है उसी को, उसी से जो है उसी को और ज़्यादा पॉलिश करने की कोशिश करो, राइट। बट लास्ट में बस जाते जाते यही कहूँगी कि अपना एम, अपना गोल, जिस वजह से शुरू किया था ये दिन, वो याद रखिए, ठीक है। Thank you so much, all the very very best to all of you. Thank you.